Guys welcome to my YouTube channel. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे यूपी के गाजीपुर से हैरान करने वाला मामला। यहाँ की एक युवती ने नए प्रेमी के साथ रहने के चक्कर में अपने पुराने प्रेमी की जीवन लीला समाप्त कर दी। गाजीपुर के इस लव ट्रायंगल की खबर ने सबका होश उड़ा दिया और अब हम आपके साथ विस्तार से शेयर करते हैं कि आखिर क्या हुआ था। बताया जा रहा है कि गाजीपुर के नंदगंज थाना इलाके में रहने वाली मनीषा यादव और मीनू यादव का लंबे वक्त से अफेयर चल रहा था, मगर मीनू अब इस रिश्ते से ऊब चुकी थी और वह मनीष से छुटकारा ना छुटकारा पाना चाहती थी, क्योंकि वह पिछले कुछ दिनों से उसके संपर्क राजेश नाम के युवक के साथ हो गया था, जिसके साथ वह संबंध भी बनाने लगी थी। वह मनीष मीनू को छोड़ने के लिए राज़ी नहीं था। बताया जा रहा है कि वह उसे किसी बात को लेकर ब्लैकमेल भी करने लगा था और मीनू और राजेश ने मिलकर मनीष को रास्ते से हटाने की योजना बनानी शुरू कर दी। बताया जा रहा है कि मनीष दूसरे शहर में काम करता था। मीनू भी मनीष से मिलके वहां के लिए वाराणसी रेलवे स्टेशन बुलाया। वह मीनू ने मनीष को रिसीव किया और घूमने के बहाने उसे बाहर ले गई। इसी दौरान उसका नया प्रेमी भी उसे उसी कार में मौजूद था, जो ड्राइवर बना हुआ था। यहाँ उन्होंने मनीष को कई नशीले पदार्थ पिलाने चाहा, लेकिन उसने पीने से इनकार कर दिया। इसी बीच वह सभी नंदगंज हाईवे पर पहुंचे, जहां मीनू और राजेश ने मनीष की रोड मारकर जान ले ली और इसकी लाश को वहीं फेंक कर फरार हो गए। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया है और इस मामले में पुलिस ने बताया कि गाजीपुर के नंदगंज थाना इलाके के धूमपुर हाईवे के पास 28 अगस्त को एक युवक की लाश मिलने की सूचना मिली, जिसके बाद इन्होंने उसका मार मर्थिक शरीर को प्राप्त किया और इसका यहाँ पर इन्होंने मास्टम कराया, जिसमें यह बात साबित हो गई कि उसकी जान जो है इन दोनों ने रोड मार मार के ली थी और दोनों आरोपियों को जो है पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अब देखना है कि दोनों को क्या सज़ा होती है। गाइस, अगर आप लोगों को ये स्टोरी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पर जो भी नया है प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को ये स्टोरी कैसी लगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा एंड सतर्क रहिएगा। Bye bye.